हे दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है आज हम बात करें बायो क्लेब दिये सस्पेंशन के बारे में इसे क्यों डॉक्टर आपके बच्चों में प्रिस्क्राइब करते हैं क्या इसका डोस होता है कैसे इसका बेनिफिट साइड इफेक्ट देखने को मिलता है और किस तरकी बीमारी में से दिया जाता है अगर आप जानना चाहते हैं तो अन्त तक बने रहे बायो क्विट दिये सस्पेंशन इसे जो बनाता है वह सैंडोज फार्मा है और इसका जो पैक है वह 30 म का कॉस्ट 140 जो मार्केट में ज्यादा भी हो सकता है इसके अंदर अमोसलीन है 400 100 mg है और एसेड वह 57 mg है तो इसका इस्तमाल बच्चों में किया जाता है जब बच्चों को बैक्टिरियल इंफेक्शन होता है जैसे कि उनके नाव कान गले में बैक्टिरियल इंफेक्शन हुआ है या उनके जैसे की यूनी ट्रैक्ट में बैक्टिरियल इंफेक्शन हुआ या soft tissue bacterial infection हुआ है या बच्चों में जैसे की chest infection है जैसे की उन्हें कफ वगेरा जमा हो जाती है या pneumonia हो गया बच्चों में तब इसे दिया जाता है typhide का fever है या fever जैसे की दो दिन आ रहा है दो दिन से ज्यादा हो गया या जैसे की आपके बच्चों में जैसे की बुखार दो दिन से ज्यादा हो गया है तब या जैसे बच्चों में कहीं कट गए है जल गए minor तब इसे दिया जाता है बच्चों में operation वगेरा हुआ तब इसे दिया जाता है ये काफी अच्छा है जैसे बच्चों में अगर फ्रैक्चर वगेरा हो जाता है उस समय भी ठीक होने के लिए डॉक्टर से देते हैं एक एंटिबायोटिक है तो बैक्टिरियल इंफेक्शन को ठीक करता है तो इससे जो डोज रहता है वो डॉक्टर के बताय अनुसार अपने बच्चों में दे क्योंकि वजन के हिसाब से इसका डोज दो की निर्धारित किया जाता है तो अगर आप इसे ले रहे हैं तो डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें इसे जो की पाद दिन के लिए दिया जाता है तव 20 जली डोज रहता है और जैसे की आप लेना चाते हैं डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें अगर आप खुद से लेकर बिलाएंगे तो हो सकता बच्चों में इस तरह के कॉमन साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है बच्चों में उल्ती आ सकती है जी उचला सकता है पेट में गैसिस हो सकता है अपचन हो सकता है एसिडिटी बढ़ सकती है डाइरिया डिसेंट्री जैसा फील कर सकते हैं तो अगर आप विडियो चैनल पर पहली बार विजिट किये विडियो जरा से भी आपको इन्फॉमेटिक लगती हैं, तो विडियो को लाइक करे, चैनल को सब्सक्राइब करे, यह जानकारी अपने दोस्तों में भी शेर कर सकते हैं, अगर आपका डाउट है, तो इस दी में प तो जाओटी को ऊच्चब सुष्ण झाताु में पने भी जाओब कर दोसिता आपका।